कखशा नॉवमी Qakushya lome आसा है कि आप सभी हर्त हो गए हूंगे ऑनलाइन क्लास के पढ़ने के लिए आज आम हिंदी में व्याकरन पढ़ेगे हिंदी में व्याकरन में है क्या है उपसर्ग वसर्ग की परिभास यपत्र की कि प्रकार के होते हैं यह सब हमाज पढ़ेंगे, आज की क्लास में, अब है परिभासा, भासा के वे अर्थवान, छोटे-छोटे खंड जो सब्दों में जुड़कर नई सब्द बनाते हैं, उन्हें हम या पिर अर्थ में बदलाव करते हैं, तो उन्हें ही हम उपसर्ख कहते हैं, उपसर्ग में हैं, उधारन देखेंगे हम के, कैसे प्रयोग करते हैं, उधारन में बताया है, प्रयोग, प्राधन योग, आहार, आधन आहार, आधी कार, आनु कूल, ये उधारन है, क्या है, क्या बताया कि भासा के वे अर्थ मान चोटे-चोटे खंड, जो सब्दों में जुड़कर नए सब्द बनाते हैं, या अर्थ का बदलाव करते हैं, उन्हें हम उपसर्ख कहते हैं, अब है इनके मूल सब्द के कैसे बना है, योग, प्रयोग, ये आहार, कैसे बना है, इसके हम देखेंगे कि इसका उधारन में क्या बताया है, मूल सब्द है, योग, अब योग का हम बनाएंगे, नया सब्द क्या बनाएंगे, प्रयोग, तो फिर दर सब्द रचन हो जाए अपना यह हार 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 क्या बनेगा आहार आधन हार कार कैसे बनेंगे कार का अब है कूल अनुकूल जो हमने आगे देखा अनुकूल को कैसे तोड़के अर्थ में बदला हो जाता है यहां पर प्रा आधि अनुकूल यह शब्द उपसर्ग हैं आगे देखेंगे हम चे उपसर्गों के प्रकार किते होते हैं उपसर्ग चार प्रकार के होते हैं किते प्रकार के होते हैं चार प्रकार के पहला है संस्कृत के उपसर्ग दूसरा हिंदी के उपसर्ग, तीसरा है आगतिया विदेशी उपदग, चाथ चोता है उपसर्ग के समान प्रेव होने वाले संस्कृत के अपव्यायद, अब देखेंगे हमके संस्कृत के उपसर्ग, इन उपसर्गों को तच्सम उपसर्ग भी कहा जाता है, संस्कृत के उप सब्दों का संस्क्रित उपसर्ग से पने हुए शब्दों के बारे में उपसर्ग अर्थ और उपसर्ग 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 क्या है उपसर्ग में दिया है शब्द का अती अलग से लगने वाले सब्द है ना आर्थ में बदलाओ वाले सब्द तो अती का अधिका होता है बहुत अधिक अब इधर पे बन जाएगा उफसर्ग लिया गया है अधी याने ऊचा या स्वेष्ट अब इससे अधी से सब्द बनेंगे उफसर्ग लियुप्त अधिवक्ता अधिनायक आदि अब है अनुकूल उपसर्ग अनुकूल उपसर्ग यानु का क्या कहलाता है अर्थ पीछे या बाद में अनु से बनाएंगे नए सब अनु गमन अनु सार आदि ये सब उपसर्ग लगाकर नए सब्द बनाना अब ये सबी सब्द विशेष्टा बचाने के लिए रर्साय गए हुए है जैसे अव इसमें क्या विशेष्टा बुर्रा या हीन के बारे में बता रहा है तो अव से बन जाएगा अवगोन अवगति अब है आ तक समेथ परियत आजन्म ये सबी सब्द विशेष्टा बताने के लिए दर्शाय गए हैं अव है अव ये है उपसर्ग इसको अव याने क्या होता है बुरा या हीन इसमें उसर्ग युक्त बनेंगे अव गुन अव नतीररर को नटी अब है आ आ का ये तक समेथ परिया दिता है ये सब इसका उप का अर्थ होता है निकट या समान, तो इससे जुड़की क्या बनेगा उपवन, उपवास, उप और वास, उपवास, फिर है दूर, दूर का होता है अर्थ कठिन या बुरा, तो दूरवल, दूरजिन आदि, पर दूस्ट, कठिन या बुरा होना, यहां पर बताया, दूर का भी आर्थ बताया, कठिन या बुरा, और दूस्ट का भी कठिन या बुरा, तो दूस्ट का होगा दूसाहस, दूसकर्म, नया सब्द क्या बनेगा दूसाहस, दूसकर्म, हिंदी के उपसर्ग इन उपसर्गों का दूसरा नाम तद्भाव तद्व और उपसर्ग भी है इनका प्रयोग हिंदी शब्द के प्रयोग में किया जाता है जैसे अब देखेंगे हम नए सब्द उपसर्ग अर्थ उपसर्गियों सब्द अब देखेंगे हम कि आ का क्या बताया है आ से अर्थ बताया है अभाव रहित आ का अर्थ क्या बताया अभाव और रहित आ से बन जाएगा अथाय अचूत अजान क्या है अन जान फिर है अन अन याने निशे दिया अभाव किसी चीज का अभाव होना अन जान आ लगके क्या अन लगके अन जान अन पढ़ फिर आउ आउ याने हीन या बुरा आउ सब्दकार्थ क्या है हीन या बुरा तो इससे जुड़के बनेगा आउ घर आउ जार ओजार फिर उन एक कम यहने इसमें आ जाएगा एक कम यहने उन तीस लग जाएगा उन लगाके उनन चास आदी आगत या विदेशी शब्दो उपसर्ग पढ़ाएंगे अब हम तो आगत या विदेशी उपसर्ग क्या होते हैं? उर्दू, अर्वी भासा, फार्सी और अंग्रेजी भासाओं के उस सर्वी सी में आते हैं जैसे बताया है कि अल, उधारण के लिए क्या होता है यहाँ पर देखेंगे आप अल, अल में आएगा अर्थ निश्चित, एक निश्चित होना अलगट, इससे सब्द नया क्या बनेगा, अलगट, अलगराज, आदी, एन, एन याने ठीक, अच्छा फिर एन वक्त, क्या बनेगा सब्द नया, एन वक्त या एन मोके, कम, थोड़ा कहते हैं न हम बहुत कम हैं, उसका क्या हुआ यहाँ पर, थोड़ा होना कम तर, तट, कम तट, कम उम्र, उम्र के आगे क्या लगा है, कम, यह उससर्ग लगा हुआ फिर खुश, खुश का अर्थ है, प्रसन होना, खुश होना, खुश मिजाज, क्या बनेगा सब्द यहाँ पर? खुश मिजाण, खुश घुश लगा है ना, तो ये खुश उपसर्ग सब्द लगा हुआ है, फिर गैर, गैर का आएगा पराया होना, या नहीं, तो गैर हाजरी, गैर जरूरी, क्या आप लगा यहाँ पे गैर सब्द से क्या बना गैर हाजरी और गैर जरूरी फिर है उपसर की समाँ प्रयोग होने वाले संस्कृत अपव्याई जैसे आ अभाव अभी अपने पिछला भी पढ़ा था अभाव अग्यान अधर्माजान यह सब्दापन्य जुड़कर पढ़े उपसर्गों को अब पढ़ेंगे कि संस्कृत में भी कैसे होता है फिर आ का है अभाव यहाँ भी आ का अभाव अर्त बताये अग्यान